हेलो बच्चों, आज हम लोग मराठी सुलभ भारती इयत्ता आठवीं का लेसन नंबर पाँच Ghatat ghat Varandhaghat इसके Question and Answers स्टडी करेंगे। प्रश्न एक, आकृती पूर्ण करा। पावसाळा सुरू झाल्याच्या लेखकाला जाणवणाऱ्या खुणा। बारिश शुरू होती है तो क्या उसकी साइंस दिखती है? तो पहला है सोसाट्याचा वारा, जोर में बहती हुई हवा, और दूसरा है मातीचा सुगंध, मिट्टी की खुशबू। प्रश्न दोन, पावसाच्या आगमनाचा लेखकाच्या मनावर होणाऱ्या परिणामांचा ओघ तक्ता तयार करा। बारिश आते ही लेखक के दिल के ऊपर क्या क्या ख्यालात आते हैं? तो उन्होंने एक दिया है, उसके आगे का हमको लिखना है। तो क्या दिया है इन्होंने? पावसाच्या आगमनाने गतकाळातले क्षण जिवंत होतात, पिछली यादें ताज़ा होती है। तो उसके आगे क्या था लेसन में? डोळ्यांसमोर येऊ लागतात, आंखों के सामने आते हैं। अभी तीसरा इन्होंने दिया है पाण्यातून अलगदपणे वाहून जातात, आंखों से आंसू बहते हैं। तो उसके आगे क्या था लेसन में? मग डोळ्यातला कोणता आणि बाहेरचा कोणता तेच कळत नाही। प्रश्न तीन, खालील शब्दसमूहांचा अर्थ स्पष्ट करा, मीनिंग बताओ। अ, जिगरबाज भटके, तो इससे इसका मीनिंग क्या है? धाडसी भटकंती करणारे लोक। दूसरा है रंगीली पायवाट, तो इसका मीनिंग क्या है? चिखलाने रंगलेली पायवाट। तीसरा है डोंगराची सोंड, इसका मीनिंग क्या है? सोंडेसारखा डोंगराचा पुढे आलेला भाग। प्रश्न चार, तुमच्या शब्दांत माहिती लिहा। अ, वरंधा घाटातील निसर्गाचे विहंगम दृश्य तुमच्या शब्दांत वर्णन करा। वरंधा घाट में नेचर की ब्यूटी कैसे दिखती है? तो उत्तर, पाण्यावर झुकलेल्या हिरव्या गच्च झाडीतून रोरावत बाहेर येणारे धबधबे, दरीतलं हिरवं रान, ढगाळलेले डोंगर, पावसाची सतत धार, मोठमोठ्या दगडांवर आसूड मारत धावत खळाळत वाहणारे पाणी, असे निसर्गाचे विहंगम दृश्य डोळ्यांसमोर वरंधा घाटात दिसायला मिळते। आ, कावड्या किल्ला। उत्तर, कावड्या किल्ला तसा बराच मोठा आहे. तो फोडूनच वरंधा घाटाचा शेवटचा टप्पा तयार केला आहे. श्री वाघजाई मंदिराच्या बरोबर वरच्या भागात डोंगरमाथ्याजवळ नऊ टाक्यांचा समूह आहे. काळ्याशार पाषाणात खोदलेली पाण्याची ती टाकी कित्येक वर्षे कित्येकांची तहान भागवत असेल. ओल्या वाटेने परत जाताना अंगावरचे कपडे रंगतात, कारण पायवाट रंगीली आहे.
अभी इसके बाद है खेळूया शब्दांशी। अब इसमें ग्रामर होगा। अ खाली दिलेल्या विशेष्य आणि विशेषणांच्या योग्य जोड्या लावा। तो विशेषण दिया है और विशेष्य दिया है, इसको मैच द फॉलोइंग करना है। तो विशेषण है विहंगम, तो विहंगम का मैच द फॉलोइंग क्या है? दृश्य। दूसरा है गर्मा गरम, गर्मा गरम क्या है? कांदा भजी। तीसरा है घोंघावणारा, तो ये क्या है? वारा। उसके बाद है काळा शार, तो इसका क्या है? पाषाण। उसके बाद है अरुंद, तो अरुंद क्या है? पायवाट। ये इसके आंसर्स है। आ खालील वाक्यांतील शब्दयोगी अव्यये ओळखा। तो शब्दयोगी अव्यय क्या होता है? ये वर्ड के साथ ही मिला हुआ दूसरा वर्ड होता है और उस वर्ड के बारे में और एडिशनल कुछ बताता है। तो अ पुण्याहून महाडकडे जाणाऱ्या रस्त्यावर हिरवी झाडी आहे। तो इसमें शब्दयोगी अव्यय क्या है? कडे, महाड के साथ में ही जुड़ा हुआ है, उसके बारे में बता रहा है। आ चमचमीत मेनू मजबूत चापायला वरंधा घाटातल्या टपऱ्यांसारखी दुसरी जागा नाही। तो इसमें शब्दयोगी अव्यय क्या है? सारखी, वो टपऱ्यान के साथ में मिला हुआ है। ई जिगरबाज भटक्यांसाठी कावळ्या किल्ला सज्ज आहे। तो इसमें शब्दयोगी अव्यय क्या है? साठी, भटक्यान के साथ में मिला हुआ है वर्ड। तो ये इसके आंसर्स है। ई खालील वाक्यांतील विराम चिन्हे ओळखून त्यांची नावे लिहा। तो ये सेंटेंसेस में विराम चिन्हे यानी comma, full stop, exclamation mark, ये सब जहाँ भी हो उसको ढूंढ के लिखना है। तो अ Ghatat ghat Varandhaghat बाकी सब घाटिया। तो इसके अंदर विराम चिन्ह कौन सा है? ये जो लास्ट में एक्सक्लेमेशन मार्क आया है तो उसको मराठी में क्या बोलते हैं? उद्गारवाचक चिन्ह। आ गतकाळातले ते क्षण पुन्हा जिवंत होतात। तो इसके अंदर कौन से कौन से विराम चिन्ह आए हैं? ते क्षण इन्वर्टेड कॉमर्स में लिखा हुआ है, तो उसको मराठी में बोलते हैं एकेरी अवतरण चिन्ह। और लास्ट में फुल स्टॉप है तो उसको मराठी में क्या बोलते हैं? पूर्ण विराम। तो यहाँ ये Question Answers ख़त्म हो गए बच्चों। इसको अच्छे से अपने नोटबुक्स में लिख लो। नेक्स्ट वीडियो तक बाय बाय।